Hello friends, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि DC मोतर का स्टार्टिंग करेंट हाई क्यों होता है तो friends वीडियो को आप कम्पलीट वाँच करना तभी आप लोगrichten को ये कॉंसेट समझ में आने वाला है Friends एक रिखिएस्ट और है आप लोगों से 93% लोग आप लोग मेरे चैनल को watch करते हैं मेरे वीडियो को watch करते हैं मगर चैनल को subscribe only 7% लोगों ने किया हुआ है तो चैनल को subscribe जरूर कर ली दिये तो चलिए दोस्तों आप अपन वीडियो स्टार्ट करते हैं DC motor का starting current high क्यों होता है यह सीधे depend करता है back EMF पर जितना ज़्यादा back EMF होगा आर मेचर करेंट उतना ही कम होगा ध्यान से सुनिये का मैं फिर आप लोगों बता देता हूँ back EMF पर depend करता है starting current यानि जितना ज़्यादा back EMF होगा उतना ज़्यादा अपना current है आर मेचर का वो कम होगा अगर आपको नहीं पता है कि back EMF क्या होता है इसका मैं already वीडियो बना चुका हूँ तो आपको right hand side को जो i button देख रहा है वहाँ पर back EMF वाला वीडियो का link मिल जाएगा और description में बैक EMF वाले वीडियो का link देख दोगा तो friends वहाँ जाके आप बैक EMF वाला वीडियो जरूर देख लेना तब आपको concept और भी अच्छे से clear होने वाला है तो friends बात मैं कर रहा था back EMF की friends देखिए मानलो यह अपनी motor है DC motor है जितना ज़्यादा इसका revolution होगा याने starting में back EMF होता है वो अपना zero होता है ठीक है तो अपना armature का current उतना ज़्यादा high होता है बोलनेंगा मतलब यह हो गया कि अगर motor यह अपनी अगर synchronous speed से रोटेट करने लगी याने इसने अपनी full speed अगर पकड़ लेगी तो अपना back EMF उतना ज़्यादा हो जाएगा और अपना armature current है अपना कम हो जाएगा तो चलिए मैं भी आप लोगों को एक formula दिखा देता हूँ उससे आप लोगो concept बहुत अच्छे से clear होने वाला है back EMF का लेकिन friends back EMF वाला video जरूर देख लेना तो ही आप लोगों को एक concept clear होने होगा फ्रेंड्स देखिए यह formula होता है V is equal to EB plus IA और RA EB क्या होता है यह back EMF है IA है armature current है और जो RA है वो होता है resistance अभी आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से concept clear हो जाएगा friends देख लिए लेकिन वीडियो को आप complete watch करना देखिए मालो एक example है यह starting position मालो starting condition अपनी motor की मालो अपना voltage है 220 volt और अपना back EMF zero है और armature current अपनको find out करना है और resistance अपना दो हम है यहने जो resistance है मालो fixed है ठीक है और यह वाला voltage स्टार्ट होती है बिल्कुल तो वहां पर back EMF zero हो जाता है क्योंकि रोटर ही rotate नहीं करता है मैंने अभी आप लोग बताया भी था कि अगर motor अपनी synchronous speed से rotate करेगी और फुल स्पीड पर होगी तो back EMF उतना ज़्यादा होगा मगर starting में मालो अब देखिए मेरे को यह सारी वैल्यू को मैं इस फॉर्मूल में पुट करता हूं और मैं आर्मेचर करेंट यहां से find आउट करता हूं तो देखिए मैंने सारी वैल्यू को यहां पुट कर दिया है voltage बैक EMF zero हो गया है आईए और आरे आईए मेरे को find आउट करना था resistance value दो गोमती तो यहां पर देखिए जो आर्मेचर करेंट आया है यहन्याइन आईए की वैल्यू किती है 110 A आ गई है यहां आर्मेचर यहां पर करेंट यहां पर किता था 110 A यह करेंट बहुत ही ज्यादा होता है ठीक है और यह क्यों आ गया है क्यूंकि बै मेरे को इसी फॉर्मूलेंप में अब इवी कि वेल्यू निकालता हूँ आप देखिये मेरा 220 वल्ट हमेर घर म divorceस्त था यहाना अब मेरे को मैंने यहाँ से कैलकुलेट किया तो यहाँ पर दीए बैक इमफ की वैल्यू किती आ गई है जीरो आ गई है याने मतलब यहने क्या हो रहा है अगर बैक इमफ जीरो होगा तो आर्मिचर करेंट मेरा कितना होगा 110 एमपियर ठीक है फ्रेंट इतनी कहानिया आप लो होगा तो आर्मिचर करेंट अपना हाई होगा इसलिए अपना स्टार्टिंग करेंट हाई होता है मोटर का उस टाइम क्या होता है जो बैक इमफ होता है वह जीरो होता है अब देखिए फ्रेंट्स स्टार्टिंग में बैक इमफ जीरो होता है इसलिए अपना जो करेंट होत इसके मैं आल्रेडी वीडियो बना चुका हूं डिस्क्रिप्ट में सारे स्टार्ट के वीडियो के लिंक है तो वह आप जरूर देख लेना स्टार्ट इसी लिए यूज़ करते हैं ताकि स्टार्टेंग में अपना जो करेंट अपना हाई होता है उससे अपन बच सके और मोटर को प्रोटेक्शन मिल सके इसी वाले फॉर्मूले में मैं ठीक है अब मैं EB के वैल्यू बढ़ाता हूं मालो मोटर मेरी अब रोटेट होने आर मेंचर का जो रेजिस्टेंस है वह दो ओम है अब मेरे को यहाँ पर IA की वेल्यू फांड आउट करना है यहाँ आर मेंचर करेंट देखिए, EB की value मैंने कित्ती ली थी, यहाँ पर back EMF की value कित्ती ली थी, 210 voltage ली थी, अब मालो, मैं इसको थोड़ा value मैं और बहा देता हूँ, अब मैंने कित्ती ले ली यहाँ पर value देखिए, 215 voltage, ठीक है, अब यह वाली जो सारी value गो, ठीक है, मैंने इस वाले formula में फिर से put कर दिया है, तो यहाँ पर देखिए, कितना निकल के आ गया है, यहाँ पर देखिए, armature current और भी ज़्यादा कम हो गया, यहने, 2.5 ohm हो गया है, ठीक है, यहाँ पर 5 ohm आ गया था, ठीक है, अब यहाँ पर 2.5 आ गया है, यहाँ पर, देखिए, आप लोगो clear हो रहा होगा, कि जितनी ज़्यादा मैं, back EMF की value बढ़ाता जाओंगा, back EMF का voltage बढ़ाता जाओंगा, उतना ज़्यादा armature current कम होता जाएगा, देखिए, यह तो starting condition थी, ठीक है, उसके बाद मैंने back EMF की value बढ़ाई, और इस वाली condition में और back EMF की value बढ़ाई, तो जैसे जैसे back EMF की value बढ़ मैं बना चुका हूँ, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद, अब आप लोगों clear होता जा रहा होगा, कि इस motor में starting current high क्यों होता है, क्योंकि उस time back EMF की value ही 0 होती है, क्योंकि back EMF, जितना जादा motor rotate करता जाएगा, armature rotate करता जाएगा, तो उतना जादा back EMF होता जाएगा, और अपनी जो armature की value, armature current की value उतनी जादा कम होती है, मगर starting में back EMF 0 होता है, इसी लिए starting current high होता है, यही concept होता है, मोटर का, तो अब आप लोगों clear हो गया होता कि starting current मोटर का high क्यों होता है, फ्रेंट्स, motor, generator, transformers, ठीक हैं, यहने सारी मोटर्स के, stepper motor, reaction motor, repulsion motor, यह सारी मोटर्स के already मैं video बना चुका हूँ, तो description में फ्रेंट्स, link है, उन वीडियों का, तो जरूर देख लेना उस playlist को, उसमें सारे concept आपके सभी motor के clear हो जाएगे, और फ्रेंट्स, अभी तक आपने म मैंने सारे videos डाल दिये है, generator, motor, machine से related, तो फ्रेंट्स, आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ मैं आप लोग से अगली video में, तब तक के लिए, bye bye and take care.